इसमिल्य आर्मानु वहीम, असलाम लेकिम स्टूडेंस, स्टूडेंस आर्थ की जो Microsoft Excel के हमारे पास ट्रिप्ट है, यह data को विजूलाइस करने से related है, यह देखिए मेरे पास यहां पर जो चार्ट है, वो देवाइस प्रोडक्शन का जो data है, उसको रिप्रेजेंट करना है, अगर आप ही चारे हैं कि यहां पर जो holiday है, जैसे कि यहां पर Sunday है, इसको आप hide करने तो उसके लिए हमने क्या करना होता है, हमने यहां पर filter के बटन पर click करना है, और हमारे पास यहां पर एक tabs आएगा, यहां से हमने क्या करना है जी, Sunday को uncheck कर दिना है, मैंने दोनों Sunday जो थे किया हो है कि वो जो data था वो भी hide हो गया, next tip क्या है, next tip क्या है, next tip यह है, कि अगर आपके पास जो data present करें आप चार्ट में, आप इसको in term of thousand present करना चारे है, for example, देखें, यहां पर 35,627 है, आप यह चारे हैं कि यहां पर 35,000 में, अगर हम बात करें, thousand में, तो इसमें 305 के है इत्मीन के इसमें 305,000 है, आप चाहते हैं कि यहां पर 305 के लिखा जाए, यहां पर 217 के लिखा जाए, यहां पर 257 के लिखा जाए, तो इसके लिए आपने क्या करना है, आपने यहां पर data को select करना है, यहां से format में जाना है, यहां पर formatting को आपने custom कर देना है, आपने यहा ऐसे मेरा जो माइक्रोफ एक्सल में चार्ट है वो इसी डेटा के साथ लिंक है तो चार्ट में बी जितना भी डेटा होगा और आज़ीच हो जाएगा और कंवर्ट हो जाएगा इन तर्म अव तौज़ेंड तो ये आज की दो तिप्स ही जो के हमने आपके साथ शेयर की, अगर आप data को analysis करना चाह रहे हैं, data visualization करना चाह रहे हैं, आप reporting technique सीखना चाह रहे हैं, आप Microsoft Excel के advanced tools को सीखना चाह रहे हैं, तो अभी हमारे YouTube चैनल को subscribe कर लें, ताके daily जो Microsoft Excel और Microsoft Word, Microsoft Excel से related to videos हमारे चैनल पे upload हो रही हैं, आपको उनकर नोटिफिकेशन है वो time भी मिल सके